हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी ऑफ फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbsE बोर्ड से तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है ही, और अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराना क्यों, आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको मिल जाता है भैया क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो थोड़ा जल्दी से आ जाइए, देख लेते क्या करना है। Class 9th mathematics triangle chapter number 7 में आज हम बात करेंगे exercise 7.2 में क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 4 तक। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 को कि ये बोलना क्या चाह रहा है हमसे। आ जाओ भैया, क्वेश्चन नंबर 1 का कहना है कि in an isosceles triangle ABC with AB बराबर AC, the bisectors of angle B और angle C intersect each other at point O। अब जब तक फिगर नहीं बनेगा तब तक चीजें समझ में नहीं आती। ये बात सत्य है कि नहीं है? बिल्कुल सच है सर, बिल्कुल सच है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, एक फिगर बनाया जिसमें मैंने बनाया एक ट्रायंगल एबीसी को। किसको बनाया? एक ट्रायंगल बनाया एबीसी को, जिसमें मेरे पास क्या है, एबी बराबर एसी है। क्या है भैया, थोड़ा जल्दी से देख लो कि जिसमें मेरे पास क्या है, एबी बराबर एसी है। ठीक है, एबी बराबर एसी का क्या मतलब हुआ? एबी बराबर एसी का यह मतलब हुआ कि सर हमारे पास ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो एबी बराबर एसी तो होना तय है। तो आपके पास ये एबी और ये एसी आपस में बराबर है। बाइसेक्टर एंगल बी और एंगल सी का बाइसेक्टर मतलब समझते हो ना, जो एंगल बी को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है, और एंगल सी का बाइसेक्टर है ना, एंगल सी का बाइसेक्टर आपका कहां पर इंटरसेक्ट कर रहा है, ओ पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है। इसको थोड़ा और आगे बढ़ा दो और फिर इसको यहां पर बढ़ा दो, पहुंचा दो, तो ये हो गया O। Join A to A O, मतलब ए ओ को, ए को ओ से जोड़ दो, ए को ओ से जोड़ दो। लो भैया, ए को ओ से हमने जोड़ दिया। आपको ये शो करना है कि ओबी और ओसी आपस में बराबर है। ये वाला ओबी और ये वाला ओसी आपस में क्या है भैया, बराबर है। अब आप इसको कैसे करोगे, थोड़ा बहुत तो देखो दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। ओबी और ओसी को आपस में प्रूव करना है कि वो क्या है। आजा समझते हैं, आजा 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 समझते हैं। सबसे पहला काम सर गिवन लिखूंगा तो लिखो, आपके पास एक ट्रायंगल एबीसी है, ठीक है, triangle ABC is an isosceles triangle. क्या है? ट्रायंगल एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, in which ए बी बराबर ए सी, ये बात बिल्कुल सच है, ये इसने बोला, ठीक है। और बाइसेक्टर्स ऑफ एंगल बी और angle C intersect each other at O, ठीक है। तो कॉमा लगा के आप लिख देना the bisectors of angle B and angle C intersects each other at O. कहां पर भैया? ये लोग ओ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। इतनी बात आपको लोगों को समझ में आ गई क्या? अगर आ गई तो एक बार जल्दी से प्यारा वाला मस्त स्क्रीनशॉट ले लो और आगे गिवन की चीजें लिखो, ठीक है। और आप क्या बोल रहे हो कि भैया ज्वाइन कर दिया हमने ओए को, तो यहां पर आपके पास ये सारी चीजें गिवन में थी। अब आपको जो प्रूफ करना है तो उसको हम टू प्रूफ में लिखते हैं, टू प्रूफ में लिख लेते हैं हमारे पास। जैसे कि पहले में आपके पास क्या है, ओबी बराबर ओसी, एक चीज तो ये, और दूसरे में आपके पास है कि जो एओ है वो बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, है ना। इसका मतलब एओ, एओ अगर बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, मतलब आप कैसे भी करके ये प्रूफ कर देना कि BAO, एंगल BAO बराबर है एंगल CAO के, है ना, CAO के। आप कैसे भी ये प्रूफ कर देना तो ये हो जाएगा। और बात रही ओबी और ओसी की, तो इसको पकड़ो, ओबी और ओसी को पकड़ो। ये रहा ओबी भैया, अच्छा, और ये रहा ओसी। तो ये दोनों आपको लग नहीं रहा कि ओबी कहां पर आ रहा है। ओबी तो आ रहा है यार ये वाले ट्रायंगल में, ओबी तो आ रहा है एक ये वाले ट्रायंगल में, और ओसी आ रहा है आपका ये वाले एक ट्रायंगल में, ये वाले में, जिसमें ओए ओए और दोनों क्या है, कॉमन है। तो अब मेरा जो मन है वो ये है कि दोनों ट्रायंगल को मैं क्या कर दूं, कॉन्ग्रुएंट कर दूं। अब दोनों ट्रायंगल को अगर कॉन्ग्रुएंट कर दूंगा तो ओबी बराबर ओसी मैं बोल दूंगा बाय सीपीसीटी, समझना बात को, है ना। लेकिन अब अगर एक बात को ध्यान से समझोगे तो आपको यह समझ में आएगा कि यार भाई अगर आपके पास एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो एबी बराबर एसी तो उसका होना तय है, जो कि गिवन भी दिया है। अच्छा, अगर एबी बराबर एसी है तो एबी के अपोजिट ये वाला एंगल बराबर होगा ओ एसी के अपोजिट ये वाले एंगल के, ये बात भी बिल्कुल तय, स-, अ, सही है। तो अब आप प्रूफ लिखो, और प्रूफ में सबसे पहले लिखो इन ट्रायंगल एबीसी, है ना, अगर एबी बराबर एसी है तो आपके पास एंगल बी बराबर हो जाएगा एंगल सी के। और इसमें रीजन क्या लिखोगे, रीजन लिखोगे angles opposite to equal sides, angles opposite to equal sides are equal. बात बिल्कुल खत्म हो गई यहां पर, है ना? ठीक है सर, समझ में आ गया। अब मेरा जो मन है कि ओबी और ओसी को हमें करना है तो अब कर देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप ये सोचो ओबी क्या है? ओबी एंगल बाइसेक्टर है एंगल बी का, और ओबी मतलब एंगल बी और एंगल सी आपस में बराबर। तो अब मैं बोल रहा हूं आधा जो एंगल बी का होगा और आधा जो एंगल सी का होगा वो भी तो आपस में बराबर होंगे ना भैया। एंगल बी और एंगल सी को आपने क्या कर दिया, एंगल बी और एंगल सी को बराबर कर दिया। अब मैं बोल रहा हूं कि आधा एंगल बी का बराबर होगा आधा एंगल सी के। भैया आधा अगर आपने इधर किया तो आधा इधर किया। आधा एंगल बी का कौन बोल रहा हूं मैं, पता है ओ बी ए, और आधा एंगल सी का कौन बोल रहा हूं, ओ सी ए। कौन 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 कौन? एंगल ओ बी ए बराबर एंगल ओ सी ए। समझ गए? अरे इधर से आया भैया, आधा एंगल बी का और आधा एंगल सी का। अब हमें क्या करना है, ओबी और ओसी आपस में बराबर करना। अब मैं तो दोनों ट्रायंगल को ले रहा हूं और कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने की कोशिश कर रहा हूं, जो बात है। अब मैं लेकिन उलझा हुआ हूं, पता है कैसे कि मैं उसको करूं कैसे यार। तो मैंने सोचा भाई अब मेरे को देखना पड़ेगा गिवन आइसोसेलेस ट्रायंगल है, चलो ठीक है। तो ए बी बराबर ए सी, चलो एक साइड तो आई अपने पास, एटलीस्ट एक साइड तो आई, ठीक है। अब आपके पास चलो एक एंगल भी आ गया, एक एंगल भी आ गया, और आपके पास एक ये साइड आ गई। तो ऐसा बोलूंगा क्या साइड एंगल साइड? ऐसा तो नहीं बोलूंगा यार। ये साइड एंगल साइड कहना बहुत बुरी आदत है, ये बहुत बुरी बात है कि साइड एंगल साइड ऐसे कहेंगे नहीं, बिल्कुल गलत है। तो फिर आप कैसे बताओगे भाई? तो फिर सर हम ऐसे बता सकते ना कि अब आप एक काम करो कि आप ये वाला ट्रायंगल लो, अगर आधा एंगल है और आधा एंगल है ये बराबर है तो इनकी अपोजिट साइड्स भी बराबर है। थोड़ा खुद से बनाओ, कोशिश करो, कोशिश करो, कोशिश करो कि कोशिश की, ठीक है सर कोशिश की। जैसे आधा एंगल बी का ओ बी ए है, ये ओ बी ए है, वैसे ही ओ बी सी भी तो है। वैसे ही इधर से एक चीज और बोल सकते हो ना कि ओ बी सी भी तो बराबर है ना आधा। भैया आधा आप इसको भी बोल रहे हो, तो मेरा कहना है कि आधा आप इसको भी बोलो ना, ये वाला एंगल भी तो ये वाला एंगल आधे आधे, और ये भी तो आपस में बराबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आधा एंगल बी का ये ओबीसी और आधा एंगल बी का ओसीबी, ये भी आपस में बराबर हो जाएंगे। ओ सी बी ये भी आपस में बराबर हो जाएंगे, ठीक है, ये बात समझ गए। अब अगर ये दोनों बराबर है, समझना इधर से ही इसके बेसिस पे समझना, अगर आपके दो एंगल आपस में बराबर है तो उनके अपोजिट साइड भी बराबर हो जाती है। मेरे भाई ये वाला एंगल के अपोजिट वाली साइड ये, और ये वाला एंगल के अपोजिट वाली साइड ये, यही तो आपस में बराबर हो गई। और रीजन क्या दोगे? Sides opposite to equal angles are equal. क्या बात है सर जी, क्या बात है। तो ओबी बराबर क्या हो जाएगा? OC. Reason sides opposite to, sides opposite to equal angles, sides opposite to equal angles are equal. समझ गए बात को? बात को समझ गए कि नहीं? हाँ सर, तो आपके पास ओबी बराबर ओसी हो गया, आपको कोई ट्रायंगल लेने की जरूरत ही नहीं पड़ी। देखा, आपको कोई ट्रायंगल लेने की जरूरत ही नहीं पड़ी, लेकिन अब जरूरत पड़ सकती है जी, अब आपको जरूरत पड़ सकती है। आपने ये तो कर दिया, अब OA बाइसेक्ट कर रहा है, AO बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को। अगर AO बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, मतलब एंगल BAO बराबर है एंगल CAO के, मतलब आपको इस बार ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में बराबर बताना है। वो एंगल आप तभी बराबर बता पाओगे जब इन दोनों को आप क्या करोगे, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करोगे। अब समझो, अब दोनों को कॉन्ग्रुएंट कैसे प्रूफ करोगे? आपके पास ये एक ट्रायंगल रहेगा और ये एक ट्रायंगल है, in triangle AOB and triangle AOC। आपके पास AB बराबर AC है, कहां से आया सर? गिवन है ये तो, ठीक है। आपके पास AO और AO दोनों ट्रायंगल में कॉमन है, ठीक है। और आपके पास OB बराबर OC, समझे बात को, OB बराबर OC कहां से आया? अरे ये प्रूफ्ड अबव। तो आपके पास दोनों ट्रायंगल SSS, क्योंकि तीनों साइड है, तो SSS similarity, SSS congruency criteria से दोनों ट्रायंगल आपके क्या हो गए हैं, दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हो गए। कॉन्ग्रुएंट हो जाने के बाद आपके ये वाला एंगल ये वाला एंगल बराबर होगा सीपीसीटी से, खत्म यार। बहुत ज्यादा आसान चैप्टर हो रहा है ये तो, अब ये वाला बहुत ही ज्यादा आसान चैप्टर हो रहा है, नहीं? और आपको आ भी रहा है। देखो आप बोलोगे यार किशोर सर आपके लिए तो आसान ही रहेगा ना यार, आपके लिए तो चीजें बदलने नहीं वाली है, है ना। पर मैं कहूंगा यार चीजें सही में आसान है, चीजें कहीं ना कहीं यार आप देखोगे चीजें सही में कहीं ना कहीं आसान है। आप ये चीज देखना, आपको ये चीज लग रही होगी पर ये चीज है। सेकंड वाला यही कर रहा हूं कि in triangle AOB and triangle AOC, इन दोनों ट्रायंगल में AB बराबर AC गिवन, ठीक है, OA बराबर AO कॉमन दोनों ट्रायंगल में, और OB बराबर OC प्रूव्ड अबव, यहां प्रूव्ड करी ना, OB बराबर OC प्रूव्ड अबव। तो दोनों ट्रायंगल AOC और AOB, triangle AOB is congruent to triangle AOC. Reason by triple S congruency criteria, by triple S congruency criteria. और उसके बाद एंगल, अब सुनना ये वाला एंगल बताना था, तो angle BAO, angle BAO बराबर एंगल CAO। रीजन क्या? रीजन बाय सीपीसीटी। अगर ये दोनों एंगल बराबर है तो आपके पास क्या मतलब होगा कि OA bisects angle A, कि OA bisects angle A। ठीक है, हो गया प्रूफ। चलो ऐसे करके आपने पहला क्वेश्चन तो निपटा दिया भैया। टाइम लगा लेकिन आया, टाइम जरूर लगा मानूँगा, लेकिन चीज आई सर समझ में, ऐसी बात नहीं है कि नहीं आई। स्क्रीनशॉट ले लिया है ना, साइड हट जाता हूं भाई जैसे ही क्वेश्चन कंप्लीट होता है, और बीच बीच में भी स्क्रीनशॉट दिलवा देता हूं आप लोगों को, तो स्क्रीनशॉट लेते रहना और क्वेश्चन को कंप्लीट करते रहना। आपके पास ट्रायंगल एबीसी में एडी क्या है? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है बीसी का। समझना, एबीसी में एडी क्या है? एडी क्या है? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है बीसी का। अगर बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है मतलब बीडी बराबर डीसी। क्यों? क्योंकि आपके पास एडी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है भाई बीसी का, वो बीसी को दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड करेगा। ठीक है, हमको शो करना है कि ट्रायंगल एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसमें एबी बराबर एसी, वो तो तभी होगा जब तक आप एबी बराबर एसी नहीं प्रूफ करोगे तब तक आपके पास वो ट्रायंगल एबीसी आइसोसेलेस ट्रायंगल है ही नहीं, क्योंकि आपके पास एबी बराबर एसी जब तक नहीं होगा ना तब तक वो आइसोसेलेस होगा ही नहीं बाबू। समझ गए? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। सॉल्यूशन में क्या करना है? गिवन लिखना है, और गिवन में क्या लिखना है? In triangle ABC AD is the perpendicular bisector. AD क्या है? एडी परपेंडिकुलर है किसके? बीसी के। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि जो बीडी है वो बराबर है किसके? सीडी के। ठीक है, एक बात तो ये हो गई। और हमें शो करना है क्या? अब हमें टू प्रूव में लिखना पड़ेगा कि हमें करना क्या है। टू प्रूव कि triangle ABC is an isosceles triangle. Short में लिख दूँ, अभी शॉर्ट में लिख दूँ तो ये करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एबी को एसी के बराबर बताना ही पड़ेगा। अगर ये बोलता नहीं ना तो भी हम ये बराबर ही बताते, तभी तो चीज हम प्रूफ कर पाते। समझे बाबू? समझे सर। तो अब आ जाओ प्रूफ करते हैं। प्रूफ में आपके पास क्या आ जाएगा? प्रूफ में आपके पास क्या आ जाएगा, ध्यान से समझना। अब आपके पास क्या क्या चाहिए? एबीसी। एबीसी में एबी तो आएगा यहां पर, ये रहा एबी है ना, ये वाले ट्रायंगल में, और एसी आ रहा है ये वाले ट्रायंगल में, ये रहा एसी। अब क्या बोलोगे?
क्या करोगे भाई, दोनों ट्रायंगल को लोगे और दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने की कोशिश करोगे, ठीक है। आपके पास ये 90, ये भी 90, चलो एक एंगल मिला। अब एडी एडी दोनों में कॉमन, चलो ये भी मिल गया, और बीडी बराबर डीसी, क्योंकि एडी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। समझना, इस वाले ट्रायंगल में बीडी बराबर है किसके, सीडी के। इसी वाले ट्रायंगल में एडी और इसी वाले ट्रायंगल, इस वाले एडीसी में एडी दोनों कॉमन और एक 90, तो side angle side, side angle side, congruency criteria से दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो जाने के बाद ए बी बराबर ए सी हो गया कि नहीं हो गया, हो गया सर। समझो, फिर से समझो, आपके पास एक ये येलो वाला ट्रायंगल, आपके पास एक ये रेड वाला ट्रायंगल, आपके पास बी डी बराबर सी डी है कि नहीं, दोनों साइड है, और आपके पास 90 बराबर 90 है कि नहीं, है ना सर। लेकिन सर यही 90 दिया है, अरे मैंने बोला दोनों 90 भाई, दोनों 90, ये भी 90 है तो ये भी 90 है, क्योंकि एक लाइन पे लीनियर पेयर कितना होता है भैया, लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स, समझे ना, 90 90 के ही होंगे ना, अगर एक 90 तो दूसरा 90, ठीक है। और एडी एडी दोनों में कॉमन है, तो एक साइड आई एक एंगल आया, एक साइड आई, ऐसे ही इसमें एक साइड आई एक एंगल आया, एक साइड आई, तो side angle side congruency criteria से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो अब आपको सिर्फ लिखना है कि कौन से ट्रायंगल लिया, तो in triangle ABD and triangle ACD। अब इन दोनों ट्रायंगल में आपके पास क्या है, बीडी बराबर सीडी है। रीजन क्या लिखोगे भैया, रीजन क्या लिखोगे, रीजन लिखोगे sir AD is perpendicular to BC, AD is perpendicular to BC, ये चीज तो गिवन ही है, ठीक है। और क्या, बस सर एडी बराबर एडी, मैंने बोला पहले आप एक 90 का एंगल लिख दो, तो एंगल एडीबी, एंगल एडीबी बराबर एंगल एडीसी, ठीक है। रीजन सर 90 डिग्री ईच, ये भी चीज गिवन थी कि AD is perpendicular to BC, तो वही सेम गिवन में लिखते। तो और आपके पास क्या, एडी बराबर एडी कॉमन, एडी बराबर एडी कॉमन, तो अब आप क्या बोलोगे कि triangle ABD is congruent to triangle ACD by, by side angle side congruency criteria, ठीक है। पूरा पूरा लिख दूं क्या, by side angle side congruency criteria. चल अगर ऐसा हो गया तो आप क्या बोल दोगे कि सर दोनों, ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो आपके पास ये जो ए बी है वो इस ए सी के बराबर हो गया, रीजन बाय सीपीसीटी, तो ए बी बराबर ए सी, रीजन क्या बोल दोगे sir, by corresponding parts of congruent triangles, ठीक है। तो अब आप लोग ये देयरफॉर वगैरह लगाना सुन समझना, और आप क्या लगाना बोल देना कि भैया सो ए बी बराबर ए सी बाय सीपीसीटी, और फिर क्या बोल देना देयरफॉर Triangle ABC is an isosceles triangle. Triangle ABC जो है वो एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। ये चीज हमने बहुत ही बढ़िया तरीके से प्रूफ कर दी। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो भाई, एक बार जल्दी से मस्त तरीके का स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम लोग आगे की बात करें। हो गया, समझ गए पक्का? चलो आ जाओ। अब हमारे पास आ गया क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब ये क्वेश्चन नंबर थर्ड हमसे चाहता क्या है, पूछ लेते हैं। हाँ भैया क्या चाहते हो? तो एबीसी एक आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ए बी सी आपके पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, इन विच एल्टीट्यूड्स बीई और सीएफ, बीई और CF are drawn to equal sides AC और एबी रिस्पेक्टिवली। ठीक है, बीई और सीएफ को एल्टीट्यूड से, और जो कि हमने ड्रॉ किया इक्वल साइड एसी पर, मतलब बीई एल्टीट्यूड है एसी का और सीएफ एल्टीट्यूड है एबी का। ठीक है, काफी है। Show that these altitudes are equal. अब आपको इन दो एल्टीट्यूड्स को इक्वल बताना है। आ जाइए भैया, लिख लेते हैं गिवन क्या क्या है। तो सबसे पहले आएगा गिवन। ठीक है, triangle ABC is an isosceles triangle, triangle ABC is an isosceles triangle in which आपके पास BE and CF are altitudes, in which altitudes BE and CF are drawn to <clears throat> equal sides. किस किस के? AC और AB के। ठीक है, ये बात आ गई समझ में? आ गई सर। अगर ये बात आ गई तो अब आपको टू प्रूफ करना है, टू प्रूफ। और टू प्रूफ में आपके पास एसी बराबर एबी होना चाहिए, एसी बराबर एबी होना चाहिए। वो बोल रहा है, है ना भैया, एसी बराबर एबी नहीं, आपके पास एल्टीट्यूड इक्वल मांग रहा है आपसे। क्या मांग रहा है? एल्टीट्यूड, मतलब बीई बराबर सीएफ। आपके पास एल्टीट्यूड इक्वल मांग रहा है, मतलब बीई बराबर सीएफ, समझे? आपको ये इक्वल नहीं बताना है, ऐसा मत समझना इक्वल साइड एसी और बीसी, तो आपको एल्टीट्यूड इक्वल बताना है, वो समझना। तो एल्टीट्यूड में बीई और सीएफ को आपको इक्वल बताना है। अब आ जाओ प्रूफ करते हैं, आजा आजा आजा, घबरा मत।
तो अब एल्टीट्यूड्स कहां कहां पर आ रहे हैं, अगर मैं देखूं तो जो बीई है वो इधर आ रहा है, जो बीई है वो कहीं ना कहीं इधर आ रहा है, मतलब मेरा मन कर रहा है भैया कि मैं ये वाला एक ट्रायंगल ले लूं, ठीक है। और जब मैंने देखा कि सीएफ, तो सीएफ मैंने देखा भैया ये सीएफ यहां पर आ रहा है, तो मेरा मन किया कि मैं ये वाला एक ट्रायंगल ले लूं, मैं ये वाला एक ट्रायंगल ले लूं। पर फिर मैंने सोचा कि इन दोनों ट्रायंगल में बताऊंगा क्या, इन दोनों ट्रायंगल में मैं बताऊंगा क्या। तो मैंने बोला कि चल ठीक है, रेड वाले में ए बी बराबर है येलो वाले में ए सी के बराबर, है ना, ठीक है। और क्या बता सकता हूं, और ये बता सकता हूं कि मेरे पास एक ये एंगल ए, एंगल ए दोनों में कॉमन है, ठीक है, और एक ये एंगल है कॉमन है, तो एंगल एंगल साइड से समझना समझना समझना, इसका भी एंगल है और इसका भी एंगल है। तो अब आप समझोगे तो रेड वाले में पहले समझो, रेड वाले में एंगल ए आ रहा है, आ रहा है, और रेड वाले में एंगल ए ई भी आ रहा है, ठीक है। तो रेड वाले में दो एंगल आ रहा है और एक साइड, एक साइड ए बी बराबर है ये वाले येलो वाले में। अब देखो एंगल ए आ रहा है, ठीक है, और एंगल ए एफ सी 90 आ रहा है, ठीक है, और एक साइड ए सी भी आ रही है। तो angle angle side congruency criteria से दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होने के बाद क्या भैया सी एफ बराबर ये वाला सी एफ बराबर बी हो गया बाय सीपीसीटी। तो आपको दोनों ट्रायंगल को लेना पड़ेगा। तो in triangle ABE, in triangle ABE and triangle ACF, ठीक है। अब इसमें आपके पास क्या है वो सुनना ध्यान से। आपके पास एबीई में angle AEB, angle AEB, angle AEB red वाले का बराबर है एंगल एएफसी येलो वाले के, एंगल एएफसी येलो वाले के, और ये 90 डिग्री है। ये कौन बोल रहा है? ये बोल रहा है भैया कि ये 90 डिग्री है, और 90 डिग्री कैसे, ये तो चीज सर गिवन है, ये तो चीज गिवन है ना भैया, एल्टीट्यूड है ना यार वो तो, ठीक है। तो ये 90 है। अच्छा, अब आप रेड वाले में देखोगे तो एंगल ए आ रहा है, येलो वाले में देखोगे तो एंगल ए आ रहा है, और एंगल ए बराबर एंगल ए दोनों में कॉमन है, एंगल ए बराबर एंगल ए दोनों में कॉमन है, एंगल ए बराबर एंगल ए दोनों में क्या है, कॉमन है, ठीक है। तो यही लिख रहा हूं कॉमन। और तो और आपके पास रेड वाले में एक साइड ए बी बराबर है येलो वाले में एक साइड ए सी के, ए बी बराबर ए सी, रीजन क्या? गिवन सर। तो फिर से बता रहा हूं, फिर से बता रहा हूं, ये रेड वाले में और ये येलो वाले में, रेड वाले में एक 90 डिग्री, येलो वाले में भी एक 90 डिग्री, एंगल है एंगल है दोनों में कॉमन, तो एंगल एंगल हो गया और एक साइड ये वाली रेड वाली, ठीक है, और इसमें ये येलो वाली। तो अगर रेड वाली में देखा जाए, अगर रेड वाली में देखा जाए तो रेड से मार्क कर रहा हूं, अगर रेड वाली में देखा जाए तो रेड से मार्क कर रहा हूं, एक आपके पास एंगल आया, एक और एंगल आया और फिर एक साइड आ गई। तो angle angle side congruency criteria से ये वाला ट्रायंगल रेड वाला कॉन्ग्रुएंट हो गया किसके, ये वाले येलो वाले में देखना आप, एंगल एंगल साइड, समझ गया? ठीक है सर समझ गया। तो बस ऐसे ये दोनों ट्रायंगल क्या हुए हैं, कॉन्ग्रुएंट हुए हैं। <clears throat> तो लिखने का तरीका क्या होगा कि triangle ABE, therefore triangle ABE is congruent to triangle ACE, ACF by angle angle side congruency criteria. ठीक है, तो अगर ऐसा हुआ तो दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब AB बराबर AC हो गया बाय सीपीसीटी, तो AB बराबर AC तो वैसे भी गिवन था, हमें वो थोड़ी ना करना था। हमें अब दोनों ट्रायंगल अगर कॉन्ग्रुएंट हो गए तो रेड वाले में जो BE है वो ये वाले येलो वाले CF के बराबर हो गया बाय सीपीसीटी, तो BE बराबर CF by corresponding parts of congruent triangles. और यह अगर बराबर हो गया तो अब आप क्या बोलोगे कि सर एल्टीट्यूड्स आर इक्वल, है ना, सो एल्टीट्यूड्स आर इक्वल। और ये हमने ऐसे करके क्वेश्चन नंबर थर्ड को बढ़िया तरीके से निपटा दिया। एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हो गया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ सकते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब जैसे ही हम लोग आगे बढ़े, आगे हमारे पास आ गया एक क्वेश्चन और। अब इस क्वेश्चन से जरा पूछते हैं भैया कि तुम्हें क्या चाहिए। अच्छा, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का कहना है कि एबीसी आपके पास एक ट्रायंगल है जिसमें एल्टीट्यूड बीई और सीएफ आपके टू साइड एसी और एबी आर इक्वल। ठीक है, फिर से वही चीज है, एबीसी आपके पास एक ट्रायंगल है जिसमें बीई बराबर सीएफ है, इस बार बीई और सीएफ बराबर है, इक्वल है। ठीक है, टू साइड्स एसी और एबी आर इक्वल। अभी आपके पास बीई बराबर सीएफ है, ठीक है, आपको शो करना है दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है और एबी बराबर एसी है, दैट इज एबीसी आपका एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो आपको ये शो करना है क्या, बिल्कुल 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 उसी उसी वाले का बिल्कुल उल्टा है। पहले मैं आपको क्या दिया था, पहले मैं आपको एबी बराबर एसी इक्वल दे दिया था, इस बार वो नहीं दिया, इस बार आपको बीई और सीएफ इक्वल दे दिया। अब उस वो साइड मांग रहा है। पहले वाले में आपको बोल दिया था भैया ले एबी बराबर एसी पकड़, और मेरे को तू प्रूफ करके दे बीई बराबर सी एफ, ठीक है। इस बार वो बोल रहा है ले पकड़, इस बार बीई बराबर सी एफ, अब तू प्रूफ करके दे ए बी बराबर ए सी। क्या क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन है भाई। ये क्वेश्चन बनाने वालों को भी थोड़ा तो समझना चाहिए कि Magnet Brains के स्टूडेंट हैं यार वो लोग, वो लोग Magnet Brains के स्टूडेंट हैं, सॉल्व कर ही लेंगे। चलो आ जाओ, अब जरा जल्दी से हाथ चला के हम लोग गिवन लिख देते हैं। आपके पास एक ट्रायंगल है एबीसी इन विच एल्टीट्यूड्स बीई बराबर सीएफ है, ठीक है, BE and CF are equal. हमें प्रूफ करना है, टू प्रूफ कि triangle ABE is congruent triangle ACF के। पहला तो ये प्रूफ करना है, और दूसरा ये पहला होगा कि पहला हमें ये प्रूफ करना है और दूसरा हमें प्रूफ करना है फिर कि ए बी बराबर ए सी है, ठीक है। तो अब आप आ जाओ, प्रूफ करते हैं। प्रूफ में हम लोग पहला वाला देख रहे हैं, ए बी ई और ए सी एफ कहां पर आ रहा है, A B E, A B E ये वाला, ठीक है, और ए सी एफ कहां आ रहा है, ए सी एफ ये आ रहा है। अब आप अगर दोनों में देखोगे तो अब हम लोग जरा देख लेते हैं कि क्या क्या आ सकता है। भैया येलो वाले में जो एंगल ए है वो ये रेड वाले एंगल ए के बराबर है, ठीक है। आपके पास एक 90 वाला येलो में और एक 90 वाला रेड में, दोनों कॉमन है। और आपके पास और तो और क्या है, और तो और आपके पास बीई बराबर सी एफ है इस बार तो। तो एंगल अब देखो येलो वाले में ध्यान रखो, सिर्फ येलो वाले में, येलो वाले में, येलो वाले में एंगल ए, येलो वाले में एंगल ई और साइड, एंगल एंगल साइड, और इसमें रेड वाले में आप ध्यान दो एंगल एंगल साइड। तो angle angle side congruency criteria से दोनों ट्रायंगल आपके क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। एंगल एंगल कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया से दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो आप बोल सकते हो ए बी बराबर A C by corresponding parts of congruent triangle CPCT. तो अब आपको पहले दोनों ट्रायंगल को लेना पड़ेगा। तो इन ट्रायंगल, भैया इतना बड़ा काय को लिखना, in triangle ABE and triangle ACF. अब ABE और ACF में आप अगर ध्यान से देखोगे तो आपके पास एंगल ए बराबर एंगल ए दोनों में कौन, लिख दो लिख दो लिख दो, एंगल ए बराबर एंगल ए दोनों में कॉमन, ठीक है। और तो और एंगल AEB बराबर angle AFC, angle A B AEB बराबर angle AFC। Reason sir 90 degree each, reason 90 degree each, ठीक है। और क्या, और सर BE बराबर CF, BE बराबर CF, रीजन क्या, एल्टीट्यूड्स आर इक्वल, ये तो गिवन है, एल्टीट्यूड्स आर इक्वल, ये गिवन है ना आपको। अरे देखो ना भैया, यहाँ पे एल्टीट्यूड्स BE और CF आपस में बराबर है ना, ये चीज तो गिवन दी है उसने। तो अब आप आ जाओ, अब आप आ जाओ, अब आप क्या बोल दोगे कि सर अगर इधर से हम लोग देखें तो एक एंगल आ गया, एक एंगल और आ गया और एक साइड आ गई, तो angle angle side congruency criteria से ये ट्रायंगल आपके क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो triangle ABC, therefore triangle ABE is congruent to triangle ACF. Reason by angle angle side congruency criteria. और अगर ऐसा हो गया, अगर ऐसा हो गया तो अब आप क्या बोल दोगे, अब आप बोल दोगे AB बराबर AC बाय CPCT, समझ गए। तो अब आपके पास सेकंड वाला AC हो जाएगा। सो सेकंड वाला AB बराबर AC, reason by corresponding parts of congruent triangles. समझ गए कि नहीं समझे? समझ गए ना? तो ये हो गया आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर्थ। पक्का? जल्दी से देख लो भाई, जल्दी से देख डालो, हो गया, क्योंकि हो गया हो गया हो गया, देख लिया? हाँ सर देख लिया। तो बस इतना ही था, इतना ही था। आज हम लोगों ने चार क्वेश्चन को बढ़िया मस्त तरीके से समझा। तो यही काम है Magnet Brains का कि आपको ऐसे ही क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन हम प्रोवाइड करते रहेंगे, वो भी किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक, अगर आप लोग CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से हैं तो। क्योंकि हमारे पास दो तरीके के कोर्सेज हैं, एक तो इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। अगर आप लोग CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से तो आप लोगों के लिए तो यही वाला चैनल है, जैसे कि मैंने आपको बताया ये चैनल है जिसको आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से जाइए सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहां पर जब आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां पर आपको सारे ही टीचर के, सारे ही क्लासेस के, सारे ही सब्जेक्ट के, सारे ही चैप्टर के, सारे ही टॉपिक्स के भी सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिल जाएंगे। और आप कम्युनिटी के ऑप्शन में जैसे ही जाएंगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा Magnet Brains का अपडेट, इसलिए कम्युनिटी के ऑप्शन में नजरें बना के रखें।
आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, ग्रैब ई नोट्स के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप हमें फॉलो कर सकते हैं भैया Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ ही साथ अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है। Magnet Brains आप लोगों के लिए लेके आए एक बहुत बड़ी खुशखबरी। जी हाँ, Magnet Brains Hindi medium channel, जहां पे आपको मिल जाता है भैया क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा दोस्त कि पढ़ाई करते रहें, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.